कांग्रेस ने BJP के संकल्प पत्र को जुमला और अपनी गारंटियों को वादा बताया है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने किसानों के मुद्दों पर भी BJP पर निशाना साधा। मुख्यमंत्री के पद पर नेताओं की बढ़ रही दावेदारी से कांग्रेस कैसे निपटेगी, इस बारे में कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत से खास बातचीत एसोसिएट एडिटर अनिल कुमार ने की है।
Haryana विधानसभा चुनाव में कांग्रेस युवा, जवान, किसान, पहलवान और जातिगत जनगणना का मामला उठा रही है। इस मेरे साथ हैं कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत। इनसे जानते हैं कि कांग्रेस विधानसभा चुनाव में ये क्यों मुद्दे उठा रही है।
नमस्कार। मेरा अपना मानना है कि Haryana ने पिछले 10 साल से जंगल राज देखा है। ऐसा जंगल राज देखा है जहां पर खुलेआम हत्याएं हुई हैं, ऐसा जंगल राज देखा है जहां पर गुरुग्राम तक जला है। Haryana ने 10 साल में किसानों को आहत होते, किसानों पर अत्याचार हुए देखा है, किसानों पर लाठियां बरसते हुए देखा है, किसानों के ऊपर आंसू गैस छोड़ते हुए देखा है। Haryana ने किसानों के साथ धोखा होते हुए देखा है। Haryana ने देखा है कि कैसे अग्निवीर के जरिए इनके लड़कों को 23 साल की उम्र में रिटायर किया जा रहा है। Haryana ने अपने पहलवानों के दामन पर BJP को हाथ डालते हुए देखा है। तो Haryana इस बार हिसाब करेगा। Haryana को यह विश्वास है कि 2 लाख सरकारी जो खाली पद पड़े हैं वो कांग्रेस भरेगी। Haryana को पता है कि महिलाओं के खाते में 2000 रुपये हम डालेंगे, 500 रुपये सिलेंडर हम देंगे। Haryana जानती है कि चाहे वो पहलवान हो, किसान हो, जवान हो, अगर उन सबकी प्रगति और उनका भला कोई कर सकता है तो वो कांग्रेस पार्टी है।
सुप्रिया जी, जिस तरह आपने किसानों का मुद्दा उठाया है और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी कह रहे हैं कि कांग्रेस के कार्यकाल में किसानों को मुआवजे के नाम पर दो दो रुपए के चेक दिए जाते थे।
मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पर मुझे थोड़ा सा तरस आता है। उनको तो 48 घंटे पहले तक पता ही नहीं था वो चुनाव कहाँ से लड़ेंगे और उन्हों अपनी सीट छोड़ के भागना पड़ा करनाल की। तो सबसे बड़ा एग्जिट पोल तो Haryana का यही आ गया था कि मुख्यमंत्री अपनी सीट से लड़ने में विश्वास नहीं रखते हैं, वो आश्वस्त नहीं है जीत के। मेरा अपना मानना है किसानों का जो कर्जा माफ़ी थी, किसानों की जो लोन माफ़ी थी, किसानों को जो मुआवजा दिया गया है, किसानों का जो भला किया गया, वो कांग्रेस की सरकार में हुआ है। आपकी नाक के नीचे 750 किसानों की शहादत हुई है। आपकी नाक के नीचे आपकी सरकार ने किसानों पर लाठियां बरसाई हैं, आंसू गैस के बम गोले छोड़े हैं, उनके रास्तों पे कीले गड़वाई हैं, रास्ते खुदवाए हैं, सीमेंट की चट्टानें लगवाई हैं, उन पर एनआईए के केसेस करवाए हैं, उन पर हर तरह की प्रताड़ना करी है और Haryana इसका जवाब देगा।
सुप्रिया जी, आपने भाजपा के संकल्प पत्र को जुमला बताया है और अपनी गारंटियों को वायदा बताया है, तो क्या कारण है आप इस तरह बता रहे हो?
पिछले 10 साल में तो कारण बहुत हैं। 10 साल में कारण यह है कि 15 लाख आप भी इंतजार कर रहे हैं बैंक अकाउंट में, 15 लाख हम भी इंतजार कर रहे हैं, 2 करोड़ सालाना रोजगार आप भी इंतजार कर रहे हैं, 2 करोड़ सालाना रोजगार जनता भी इंतजार कर रही है। आप भी 100 स्मार्ट सिटी का इंतजार कर रहे हैं, जनता भी 100 स्मार्ट सिटी का इंतजार कर रही है। आप भी पेट्रोल और डीजल 30 रुपए का इंतजार कर रहे हैं, जनता भी पेट्रोल और डीजल 30 रुपए का इंतजार कर रही है। आप भी रुपए और डॉलर के एक होने का इंतजार कर रहे हैं, जनता भी रुपए और डॉलर एक होने का इंतजार कर रही है। तो ये जो बड़े बड़े जुमले हमें सुनाए गए थे 2014 के, ये सब जुमले वीरों ने सुनाए थे और अब जुमले वीरों का वक्त बीत चुका है।
सुप्रिया जी, जैसे मुख्यमंत्री पद के ऊपर कांग्रेस उम्मीदवारों की दावेदारी बढ़ रही है, तो आने वाले समय में किस तरह निपटोगे आप?
हमारा विधानमंडल दल अपना नेता चुनेगा और वो मुख्यमंत्री बनेंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मुझे तो अच्छी बात यह है कि आप लोगों ने भी मान लिया है कि सरकार हमारी ही बन रही है, तो मुख्यमंत्री भी हमारा ही होगा।
ये थी मेरे साथ कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत। इन्होंने बताया कि कांग्रेस विधानसभा चुनाव में क्या मुद्दे उठा रही है। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।